holi के 10 दिन बाद यानी चैत्र कृष्ण दशमी तिथि पर दशा माता का व्रत और पूजा अर्चना की जाती है। इस बार ये तिथि जो है वो 27 मार्च रविवार को है और ऐसा कहा जाता है कि जिन लोगों की दशा यानी कि स्थिति खराब हो वो इस दिन व्रत पूजा करे तो उनकी परेशानियां कम हो जाती हैं। राधे राधे माँ भगवती आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। इसी के साथ आज का वीडियो मैंने स्टार्ट कर दिया है। वीडियो जानकारी कथा अच्छी लगती हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा। जो चैनल में फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि holi के 10वें दिन आती है दशा माता। दशा माता जो है वो माता पार्वती का ही रूप है और दशा माता का व्रत घर परिवार के बिगड़े ग्रहों की दशा और परिस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए किया जाता है। इस दिन महिलाएं पूजा और व्रत करके गले में एक खास डोरा जो पूजा का धागा होता है वो पहनती हैं ताकि परिवार में सुख समृद्धि शांति सौभाग्य और धन संपत्ति बनी रहे। महिलाएं इस दिन दशा माता और पीपल की पूजा सौभाग्य ऐश्वर्य सुख शांति और अच्छी सेहत की कामना से करती हैं। दशा माता की जो पूजा विधि है वो भी देख लेते हैं। दशा दशा माता व्रत के दिन मुख्य तौर से भगवान विष्णु के स्वरूप पीपल वृक्ष की पूजा की जाती है। इस दिन सौभाग्यवती महिलाएं कच्चे सूत का 10 तार का डोरा बनाकर उसमें 10 गांठ लगाती, क्योंकि दशा माता का व्रत है इसलिए 10 गांठ लगाती हैं और पीपल वृक्ष की प्रद, प्रदक्षिणा करते हुए पूजा करती हैं। पूजा करने के बाद वृक्ष के नीचे बैठकर नल दाम्पत्य की कथा सुनती हैं। उसके बाद परिवार की सुख समृद्धि की कामना करते हुए डोरा गले में बांधती है। घर आकर द्वार के दोनों तरफ हल्दी और कुमकुम के छाप लगाती हैं, अपने हाथों के छाप लगाती हैं। इस दिन व्रत रखा जाता है और फिर इस एक समय भोजन किया जाता है। भोजन में नमक का प्रयोग नहीं किया जाता है। प्रयास करें कि दशा माता की पूजा के बाद बाजार से कोई वस्तु ना तो खरीदे और ना ही घर के मतलब कोई भी अगर घर से कोई सामान मांगने आए तो ना घर का कोई सामान देना है और ना ही किसी से अपने को उधार लेना है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। दशा माता की पौराणिक कथा के अनुसार एक समय raja nal और rani damyanti सुखपूर्वक राज्य करते थे। एक दिन rani damyanti ने दशा माता का व्रत किया और डोरा अपने गले में बांधा। राजा ने जब ये देखा तो उन्होंने डोरे को निकालकर फेंक दिया। उसी रात दशा माता एक बुढ़िया के रूप में राजा के सपने में आई और कहा कि तेरी अच्छी दशा जा रही है और बुरी दशा आ रही है, तूने मेरा अपमान किया है। इस घटना के कुछ समय बाद ही वाकई में राजा की दशा पूरी पूरी दशा शुरू हो गई और अच्छे समय जाने लगा। छोड़ ऐसी ऐसी परिस्थिति आ गई कि राजा को अपना राज्य छोड़कर दूसरे राज्य में जाना पड़ा काम करने के लिए। यहाँ तक उन पर चोरी का इल्ज़ाम भी लग गया। एक दिन वन से गुजरते समय raja nal को वही सपने वाली बुढ़िया दिखाई दी तो वे उनके चरणों में गिरकर क्षमा मांगने लगे और बोले, माई मुझसे भूल हो गई है, मुझे माफ़ कर दो, मैंने आपका अपमान किया है। मैं अपनी पत्नी सहित दशा माता का व्रत करूंगा, पूजन करूंगा। बुढ़िया ने उन्हें क्षमा करते हुए दशा माता का पूजन करने की विधि बताई। चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि आने पर राजा रानी ने अपनी सामर्थ्य अनुसार दशा माता का पूजन किया और दशा माता का डोरा गले में बांधा। कथा श्रवण करके व्रत को पूर्ण किया, जिससे माता प्रसन्न हुई। दशा माता ने उन्हें आशीष दिया और उसका राजा का राज्य जो छीन गया था उसे फिर से मिल गया और उस पर चोरी का इल्जाम था वो भी हट गया। इस प्रकार से जो भी श्रद्धा भाव से दशा माता का व्रत पूजा अर्चना करते हैं, माता उनकी मनोकामना पूर्ण करती है। घर की आर्थिक स्थिति बिगड़ी हो तो दशा माता का व्रत अवश्य करें। आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए राधे राधे।